एवरीवन, आज हम स्टार्ट करें chapter three that is reproductive health. You have learned about the human reproduction system and its function chapter two. Chapter two में हम पढ़ के आए हैं ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में, उसके फंक्शन के बारे में। अब समझना ये है कि Reproductive Health क्या है, क्या उसकी डेफिनेशन है, क्या हम समझते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें सिंपल टर्म्स में तो healthy reproductive organ with normal function. तो सिंपल भाषा में जो मतलब है Reproductive Health का कि जो हमारे ऑर्गन्स हैं वो रिप्रोडक्टिवली हेल्दी होनी चाहिए, उनका नॉर्मल फंक्शन हो तो वो Reproductive Health मानी जाएगी। हाँ, अगर इसकी ब्रॉडर एस्पेक्ट की बात करें तो इसके अंदर इमोशनल सोशल एस्पेक्ट भी आने चाहिए रिप्रोडक्शन के ऑल्सो, तभी वो हेल्दी पर्सन या उसकी Reproductive Health हेल्दी कहलाई जाएगी। अगर हम W H O, W H O के अकॉर्डिंग बात करते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग, तो Reproductive Health का मतलब होता है एक टोटल वेलबींग हर एक एस्पेक्ट में रिप्रोडक्शन के, चाहे वो कैसा हो, फिजिकल हो, इमोशनल हो, बिहेवियरल हो या सोशल हो। Therefore a society with the people having physically and functionally normal reproductive organ and the normal emotional and behavioral interaction among them in a so, in all sex related aspect might be called reproductively healthy. ऐसा पर्सन जो हर एक चीज़ में इमोशनली, सोशली, फिजिकली, मेंटली हर चीज़ में अच्छा होगा, हर चीज़ में उसका इंटरेक्शन सही होगा, सब जो भी सेक्स रिलेटेड एस्पेक्ट हैं तभी उसको रिप्रोडक्टिवली हेल्दी कहा जाएगा। अब ये क्यों ज़रूरी है Reproductive Health मेंटेन करना और क्या-क्या मेथड है उसको मेंटेन करने के। अब Reproductive Health क्या है, क्या उसकी प्रॉब्लम और क्या स्ट्रैटेजीज़ हैं। इंडिया सबसे पहली कंट्री, कंट्री है जहाँ पे ये एक्शन प्लान इनिशिएट हुए, प्रोग्राम वगैरह नेशनल लेवल पे कि टोटल Reproductive Health को अटेन किया जा सके एक सोशल लेवल पे। तो ये पी वाई क्यू पूछा जाता है कौन सी पहली कंट्री है, तो इंडिया ऐसी पहली कंट्री है जिसने इनिशिएट करे थे ये एक्शन प्लान और प्रोग्राम्स। कब जो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम्स थे कब लॉन्च हुए थे इंडिया में, 1951 में। ये भी पी वाई क्यू है जो अब पिछले कई सालों से चलते आ रहे हैं। अगर हम बात करें इसमें इम्प्रूव प्रोग्राम जो हैं और भी नए नए प्रोग्राम्स लॉन्च हुए हैं जिन्होंने जो बहुत सारे रिप्रोडक्शन रिलेटेड एरियाज़ को ऑपरेट करते हैं और कवर करते हैं, किस नाम के अंदर, reproductive and child health care programmes के अंदर। तो इस प्रोग्राम के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, क्या जैसे कि अवेयरनेस क्रिएट करना लोगों में बहुत सारी रिप्रोडक्शन रिलेटेड एस्पेक्ट के बारे में और क्या-क्या फैसिलिटीज़ उनको दी जा सकती हैं जिससे वो रिप्रोडक्टिवली हेल्दी सोसाइटी बने और वो खुद भी हेल्दी रहें। Major task under these programme, बहुत सारी चीज़ें आती हैं इस प्रोग्राम के अंदर। अब with the help of audio visual, मतलब प्रिंट के थ्रू, एडवर्टीजमेंट के थ्रू, गवर्नमेंट और non governmental agencies means N G Os वगैरह, उन्होंने बहुत सारे स्टेप लिए हैं अवेयरनेस बढ़ाने के लिए पीपल्स के, अमंग द पीपल, लोगों के बीच अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, रिप्रोडक्शन रिलेटेड एक्सपर्ट के बारे में लोगों को अवेयरनेस बढ़ाने के लिए कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, ये सारी चीज़ें। अब जो पेरेंट, दूसरे क्लोज रिलेटिव, टीचर्स, ये सारे फ्रेंड भी एक रोल प्ले करते हैं ये सारी चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन है उन सबको बताने के लिए, क्योंकि लाइक फैमिली है, फ्रेंड्स हैं, तो वो ईज़िली आपस में हम बात करते हैं, समझ सकते हैं, तो हम ईज़िली उस चीज़ को आगे तक ट्रांसमिट कर सकते हैं।
तो जो पेरेंट्स होते हैं, क्लोज रिलेटिव होते हैं, टीचर, फ्रेंड, इनका भी एक बहुत बड़ा रोल होता है डिसेमिनेशन ऑफ अवर इन्फॉर्मेशन। मतलब जो भी Reproductive Health प्रॉब्लम है उसका प्रचार प्रसार करने में, डिसेमिनेशन का मतलब है प्रचार प्रसार करने में, ये सब भी बहुत हेल्प करते हैं। Introduction of sex education in school should be also encouraged to provide right information to the young ones, so to discourage from this believing in the myth, having a misconception about the sex related aspect. मतलब कि जो सेक्स रिलेटेड एजुकेशन को भी एनकरेज करना चाहिए अमंग द स्कूल, ताकि जो एडोलसेंस वाली एज है, जो यंग वंस हैं, तो वो उनको जो भी उनके मिसकंसेप्शंस होते हैं या जो फॉल्स बिलीव मिथ होते हैं वो सारे को ख़त्म किया जा सके और उनको प्रॉपर नॉलेज हो अबाउट रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में, एडोलसेंस के बारे में, और जो जो बॉडी में चेंजेस आते हैं ड्यूरिंग दिस टाइम, और सेफ और हाइजेनिक सेक्सुअल प्रैक्टिसेस के बारे में, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ के बारे में जैसे कि एड्स हो गया, और पीपल को हेल्प करना स्पेशली उन एडोलसेंट एज ग्रुप वालों को जो रिप्रोडक्टिव हेल्दी लाइफ जी सकें। तो ये सारा एम है इन सारे प्रोग्राम्स का कि थ्रू दीज प्रोग्राम्स हम लोगों को एजुकेट करें, उन्हें समझाएँ कि ये सब क्या होता है और क्या-क्या बॉडी में चेंजेस आते हैं। And it's all natural. Educating people specially fertile couples को, फर्टाइल कपल जो रिप्रोडक्टिव वाली एज में है, जो रिप्रोड्यूसेबल वाली एज में है, और उनको जो मैरिजेबल एज ग्रुप में है कि क्या बर्थ कंट्रोल ऑप्शन है, कैसे प्रेग्नेंट मदर्स की केयर करते हैं, पोस्ट नेटल केयर, बच्चा पैदा होने के बाद मदर की केयर, बच्चे की केयर, ब्रेस्ट फीडिंग की क्या इंपॉर्टेंस है और क्या क्या इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए मेल और फीमेल चाइल्ड को। ये सारी चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट है एक हेल्दी सोसाइटी को क्रिएट करने में और healthy families of desired size इन सब के लिए। Awareness of the problem due to uncontrolled population growth, जो प्रॉब्लम आ रही है कि जो हमारी जनसंख्या बढ़ती जा रही है उसकी वजह से जो प्रॉब्लम आ रही है उन सब के बारे में बताना, सोशल लेवल जैसे कि sex abuse, sex related crimes के लिए अवेयरनेस क्रिएट करना और पीपलों को सोचने के लिए मजबूर करना और उसके लिए एक नेसेसरी स्टेप लेना कि इन सब चीज़ों को कैसे रोका जा सकता है और कैसे हम एक सोशली रिस्पॉन्सिबल और हेल्दी सोसाइटी बन सकते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इन प्रोग्राम्स के अंडर आती हैं। जो सक्सेसफुल इम्प्लांटेशन है बहुत सारे एक्शन प्लान्स का, ताकि हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ रिक्वायर जो भी चीज़ें हैं उन सबके लिए एक स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी लगती है, प्रोफेशनल एक्सपर्टीज़ लगते हैं और मटीरियल सपोर्ट लगता है। ये नहीं कि प्लान है, एम है, ये सब कुछ है, लेकिन उस प्लान को ग्राउंड लेवल पे लाना, एग्जीक्यूट करना कि वो प्लान हमारा सक्सेसफुल हो, उसके लिए बहुत सारी इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ लगती है, मटीरियल लगता है, जो इस चीज़ में एक्सपर्ट है उन लोगों की आवश्यकता पड़ती है। These are essential to provide medical, ये सब ज़रूरी है मेडिकल असिस्टेंस प्रोवाइड करना ताकि लोग जो रिप्रोडक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकें, उसकी केयर कर सकें, जैसे कि pregnancy, delivery, S T D, abortion, contraception, menstrual problem, infertility etcetera. इन सब के लिए हमें मेडिकल प्रोफेशंस की ज़रूरत है। Implantation of better technique and the new strategy from time to time are also required to provide more efficient care and assistance to the people. अब इम्प्लांट तो हमने कर दिया, लेकिन उसको और अच्छा करने के लिए और एफिशिएंट बनाने के लिए टाइम टू टाइम हमें क्या चाहिए, नई स्ट्रैटेजीज और टेक्निक्स चाहिए। अब जो सैचुरेटी बैन लगा था एमनियोसेंटेसिस पे, वो क्यों लगा था? क्योंकि उससे सेक्स डिटरमिन किया जा रहा था। बेसिकली एमनियोसेंटेसिस एक टेस्ट है जो परफॉर्म किया जाता था जेनेटिक डिसऑर्डर्स को पता करने के लिए, समझने के लिए कि कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है जो फीटस है अगर, और उसकी कितने चांसेस है वो आगे फ्यूचर में जाके सर्वाइव कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो बेसिकली इस टेस्ट में क्या किया जाता है, जो ग्रोइंग फीटस होता है उसका एमनियोटिक फ्लूइड लिया जाता था और उसको डिजोल्व करके थ्रू चेक किया जाता था कि कोई क्रोमोसोमल पैटर्न क्या है सबका, कि क्रोमोसोमल डिसऑर्डर तो नहीं है। लेकिन इसका लोगों ने मिस यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, इसको यूज़ करने लगे सेक्स डिटरमाइन करने के लिए, वेदर जो फीटस है वो गर्ल है, बेबी गर्ल चाइल्ड है और मेल चाइल्ड है। तो जब अगर वो गर्ल चाइल्ड होता था, कुछ लोगों की ऐसी मेंटालिटी होती है कि उनको गर्ल चाइल्ड नहीं चाहिए, तो क्या उससे क्या होने लगा था, फीमेल फीटिसाइड बढ़ गया था कि बेसिकली हम उसको अबॉर्शन करा देते थे अगर पता चल जाए कि अगर वो गर्ल चाइल्ड है, तो इसलिए इसको फिर गवर्नमेंट ने बैन कर दिया। तो बेसिकली बैन लगा एमनियोसेंटेसिस पे क्योंकि उस पर सेक्स डिटर्मिनेशन किया जाता था, जिससे क्या बढ़ गया था, फीमेल फीटिसाइड बढ़ गया था and massive child immunization etcetera. कुछ प्रोग्राम्स हैं जो जिसकी मेरिट मेंशन की गई है इस कनेक्शन में, जैसे कि एमनियोसेंटेसिस क्या था, इसमें एमनियोटिक, अब बताया गया कि इसमें क्या किया जाता था कि एमनियोटिक फ्लूइड लिया जाता है डेवलपिंग फीटस से, उसको एनालाइज किया जाता था फीटल सेल्स को, कि ये चेक करने के लिए कि वहाँ पे कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर तो नहीं है, जैसे कि Down syndrome, haemophilia, sickle cell anaemia etcetera. Determine the survivability of the foetus, वही कि आगे चल के फ्यूचर में उसकी क्या सर्वाइबिलिटी रेट है, कितना वो सर्वाइव कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। अब research on the various reproduction related areas encourage and supported by government and non governmental agencies to find out new method and to improve upon the existing ones. अब बहुत सारी रिसर्च वगैरह चल रही हैं गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज में, बेसिकली इन एन जी ओज इसमें इंडल्ज हैं, ये कि जो एग्जिस्टिंग वन है और इनसे बेटर टेक्निक्स क्या आ सकती है और क्या नए मेथड आ सकते हैं। अब हमें पता है, डू यू नो, ये कह रहे हैं do you know that the Saheli जो एक नई ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव है, कहाँ डेवलप हुई है फीमेल्स के लिए, वो डेवलप हुई है central drug research institute Lucknow, C D R I. ये पी वाई क्यू पूछा जाता है कि सी डी आर आई लखनऊ में क्या डेवलप हुई है, तो सहेली ये क्या है, न्यू ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो एक नॉन स्टेरॉइडल प्रिपरेशन है, ये भी हम आगे पढ़ेंगे। नॉन स्टेरॉइडल बेसिकली में स्टेरॉइडल वो होते हैं, वो हार्मोन्स, वो केमिकल जो बाय ह्यूमन क्रिएट गए हैं, और ये है नॉन स्टेरॉइडल प्रिपरेशन। ये क्या है, better awareness about the sex related matter, increase number of medically assisted deliveries and better post natal care leading to decrease matter and infant mortality rate, increase number of couple with small families, better detection and cure of S T Ds, overall increase the medical facilities for sex for sex related problems etcetera, all indicated improve reproductive health of the society. Basically इन्होंने कहा है कि पहले क्या होता था, सेक्स रिलेटेड मैटर्स के अगेंस्ट जो है अवेयरनेस बढ़ी है, increase number of medical assisted delivery. Basically पहले ज़माने में क्या होता था कि लोग डिलीवरीज़ के लिए हॉस्पिटल जाना नहीं पसंद करते थे, बेसिकली उनकी डिलीवरीज़ घर पे ही होती थी बेबी की। तो ये कह रहे हैं जो अब मेडिकली असिस्टेड डिलीवरीज मतलब लोग हॉस्पिटल्स में जाते हैं और एक्सपर्ट के अंडर में डिलीवरीज़ कराते हैं, उसके वजह से बेटर पोस्ट नेटल केयर मतलब बच्चा होने के बाद माँ की केयर और बच्चे की केयर, जिसकी वजह से क्या हुआ है मैटरनल मतलब माँ और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट मतलब बच्चे की जो मोर्टेलिटी रेट थी, जो डेथ रेट था, उसमें क्या हुआ है डिक्रीमेंट हुआ है। किन की चीज़ों की वजह से, क्योंकि वहाँ पे number of medical assisted deliveries बची हैं, बढ़ी हैं, इंक्रीज़ हुई हैं और बेटर पोस्ट नेटल केयर बढ़ी है। जो इंक्रीज, अब दूसरा कह रहे हैं increase number of couple, couples में तो इंक्रीज़ हुआ है लेकिन उनकी स्मॉल फैमिलीज है, इसकी वजह से बेटर डिटेक्शन हो सकता है और क्योर कर सकते हैं हम सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ का। तो ये सारे जितने भी मेडिकल फैसिलिटीज़ थी इन सब में क्या हुआ है, इंक्रीज़ हुआ है जो भी सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम थी, इसी की वजह से Reproductive Health में भी इंक्रीमेंट आया है सोसाइटी के। अब population stabilization and birth control, कि पॉपुलेशन को कैसे स्टेबल कर सकते हैं, बर्थ कंट्रोल के क्या-क्या मेथड है। अगर हम बात करें लास्ट सेंचुरी की, ऑल अराउंड डेवलपमेंट हर वेरियस फील्ड में इंक्रीज हुआ है, जिससे क्वालिटी ऑफ लाइफ पे भी हमारी इंप्रूव हुई है। हाउएवर अगर हम बात करें इंक्रीज हेल्थ फैसिलिटीज़ की, along with better living condition had to explosive impact on the growth of the population, क्योंकि हमारी हेल्थ फैसिलिटीज़ बढ़ी हैं, लिविंग कंडीशन एक्सप्लोर बढ़ी है, तो जिसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है हमारी पॉपुलेशन की ग्रोथ पे। अगर हम बात करते हैं वर्ल्ड की पॉपुलेशन जो अराउंड कितनी थी, दो billion means two thousand million nineteen hundred में, वो कितनी जा चुकी है, छः मिलियन बाय टू थाउजेंड और सेवन पॉइंट टू बिलियन हो गई टू थाउजेंड इलेवन में। तो ये पी वाई क्यू है, पूछा गया according to two, two thousand eleven world की पॉपुलेशन कितनी पहुँच गई है, सेवन पॉइंट टू बिलियन। अगर बात करते हैं सिमिलर ट्रेंड इंडिया में देखा गया तो जब हम आज़ाद हुए थे इंडिपेंडेंस के टाइम पे तो अप्रॉक्सीमेटली थ्री फिफ्टी मिलियन थी at the time of our independence, और अब हम कितना पहुंच चुके हैं बिलियन में बाय द टू थाउजेंड। और अगर बात करें टू थाउजेंड इलेवन सेंसस के अकॉर्डिंग तो कितनी है हमारी वन पॉइंट टू बिलियन। तो ये भी पी वाई क्यू आता है, इंडिया की कितनी है अकॉर्डिंग टू सेंसस टू थाउजेंड इलेवन one point two billion, और वर्ल्ड की कितनी पहुँच गई है सेवन पॉइंट टू बिलियन। अब rapid decline the death rate, ये क्यों है, डेथ रेट में डिक्लाइन आया है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट में डिक्लाइन आया और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में डिक्लाइन आया, और as well as increase in the number of people in the reproducible age are probable reason for this. और ये सब तो इनमें डिक्रीज हुआ है, लेकिन जो रिप्रोड्यूसिबल एज है, जो रिप्रोड्यूस करने की एज है, उसमें इंक्रीमेंट हुआ है, उन लोगों में उनके नंबर में इंक्रीमेंट हुआ है, तो इन सब चीज़ों की वजह से भी हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ी है। Though our reproductive child health care program though we could bring down the population growth rate, इसकी वजह से हम पॉपुलेशन ग्रोथ रेट थोड़ा बहुत कम पाए, लेकिन वो क्या है मार्जिनल, मतलब उसका कुछ खास असर देखने नहीं मिला। अगर हम बात करते हैं टू थाउजेंड इलेवन सेंसस के अकॉर्डिंग तो जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट था हमारा लेस देन टू परसेंट था, मतलब that is twenty per thousand per year. तो ये हमारे पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है, किसके अकॉर्डिंग, टू थाउजेंड इलेवन के according. A rate at which our population could increase rapidly, इस रेट से हमारी पॉपुलेशन जो है इंक्रीज करे। अगर हम ये इतनी अलार्मिंग, मतलब ये थोड़ी चिंताजनक वाली बात है, अगर इसी ग्रोथ रेट से हम बढ़ते रहे तो इवन जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, खाना पानी, रहने की जगह, कपड़ा, इन सब की भी क्या होगी, स्कैरसिटी हो जाएगी, कमी आ जाएगी। Of significant progress made in those areas. Therefore, government was forced to take up serious measure to check this population growth rate. इसलिए गवर्नमेंट ने फोर्स किया लोगों को कि इस पे हमें कुछ ना कुछ मेजर स्टेप उठाने चाहिए पॉपुलेशन ग्रोथ रेट को कंट्रोल करने के लिए। अब The most important step to overcome this problem is to motivate the smaller family. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप क्या है ओवरकम करने के लिए कि स्मॉलर फैमिलीज को मोटिवेट किया जाए बाय वेरियस कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, उनको कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स के बारे में बताया जाए। हमने देखा भी है, सुना भी है एडवर्टीजमेंट मीडिया में कि वहाँ पोस्टर और बिल्स पे एक हैप्पी कपल दिखाते हैं, उसमें दो बच्चे दिखाते हैं उनके साथ, और स्लोगन लिखा होता है हम दो हमारे दो, वी टू आर टू। तो मैनी कपल और जो मोस्टली यंग और अर्बन सोसाइटी में उन्होंने वन चाइल्ड नॉर्म को भी अडॉप्ट किया है, adopted in one child norm कि हम एक ही बच्चा करेंगे, that is one child norm. अब statutory raising of the marriageable age of the female to 18 years and the male 21 years, क्या करके मैरिजेबल एज बढ़ा दो, 18 से 21 साल कर दिया फीमेल के लिए बेसिकली। तो मैरिजेबल एज बढ़ा दी गई है 18 से 21 ईयर कर दिया। दो नए जो अभी निकला है रूल उसके अकॉर्डिंग 21 ईयर्स जो एज है वो फीमेल की कर दी गई है, लेकिन अगर क्वेश्चन आता है तो हम अकॉर्डिंग टू NCERT ही मेंशन करेंगे। और इंसेंटिव दिया जाता है उन कपल्स को जिनकी स्मॉल फैमिलीज होती है। इंसेंटिव मीन जो अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और या कोई भी एम्प्लॉय उसकी सैलरी के अतिरिक्त अगर उसको कोई चीज़ दी जाती है, दैट इज़ इंसेंटिव। तो स्मॉल फैमिलीज़ को इंसेंटिव दिया जाता है। और दो, दो ये ऐसे दो ऐसे मेजर्स हैं जो किए गए इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए, सुलझाने के लिए। अब कुछ हम देखते हैं कॉमनली यूज कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो अनवांटेड प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के लिए। तो आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव कैसा होना चाहिए, ये पी वाई क्यू है, ये कि आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव की प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है और कैसा होना चाहिए। तो ये पी वाई क्यू है, यहाँ से क्वेश्चन आए हैं, पूछा गया है। तो एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव कैसा होना चाहिए, यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए, आसानी से उसे यूज़र यूज़ कर सके, आसानी से अवेलेबल हो, इफेक्टिव हो और रिवर्सिबल हो। मतलब रिवर्सिबल से मतलब है उसका इफेक्ट वापस रिवर्स किया जा सके, ना ही नो और लीस्ट साइड इफेक्ट, या तो ना ही हो या बहुत ही कम साइड इफेक्ट हो। It should also be in no way interference with the sexual drive, desire और the sexual act of the user. उसकी सेक्सुअल ड्राइव, सेक्सुअल एक्ट में कोई भी इंटरफेरेंस ना क्रिएट करे, ऐसा ये प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव की। एक जो वाइड रेंज है कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड की जो प्रेजेंटली अवेलेबल है, ब्रॉडली ग्रुप है फॉलोइंग कैटेगरीज में, जिसमें जैसे कि नेचुरल और ट्रेडिशनल आता है, बैरियर आता है, IUD, oral contraceptive, injectable implant and surgical method. Natural और ट्रेडिशनल मेथड बेसिकली ये इसमें ये होता है कि इसमें तीन हम पढ़ते हैं, periodic abstinence, withdrawal one and the lactational amenorrhoea. अभी ये सब इसके अंदर पढ़ेंगे आगे। या अगर नेचुरल मेथड, तो नेचुरल मेथड क्या है, किस काम प्रिंसिपल पे वर्क करता है कि हमें अवॉइड करना है chances of the ovum and the sperm की मीटिंग को, avoiding chances of the ovum and sperm meeting को अवॉइड करना, दैट इज नेचुरल मेथड। इसमें आते हैं पीरियोडिक एब्सिस्टेंस। ये ऐसा मेथड है जिसमें कि कपल अवॉइड करते हैं क्वाइटस करने से फर्टाइल पीरियड के टाइम। तो मेंस्ट्रुअल साइकिल का जो टेन टू सेवनटीन डे वाला पीरियड होता है दैट इज फर्टाइल पीरियड। तो उस टाइम पे हमें अवॉइड करना चाहिए, कपल्स को अवॉइड करना चाहिए क्वाइटस को, ताकि वहाँ पे क्या ना हो, फर्टिलाइजेशन ना हो। तो वही लिखा है one such method in which the couple avoid और abstain from the coitus from the day ten to seventeen of the menstrual cycle when the ovulation could be expected, क्योंकि फोर्टीन डे पे ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल के हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ओव्यूलेशन होता है, as the chances of fertilization are very high during this period and it is called the fertile period. तो क्वेश्चन आएगा what is the fertile period, तो ten to seventeen day of the menstrual cycle is the fertile period. Therefore, by abstaining from the coitus during this period, conception could be prevented. अगर हम इस टाइम पे कंसेप्शन को क्वाइटस को अवॉइड करें तो हम यहाँ पे प्रेगनेंसी को अवॉइड कर सकते हैं। विड्रॉल और द क्वाइटस इंटरप्शन दूसरा मेथड है। ये दूसरा मेथड इसमें क्या होता है कि जो मेल पार्टनर होता है वो विड्रॉ कर लेता है अपनी पेनिस को from the vagina just before ejaculation, ejaculation से पहले, ताकि क्या हो वहाँ पे इंसेमिनेशन ना हो सके। इंसेमिनेशन बेसिकली क्या था, transfer of the semen into female genital tract. अब है लैक्टेशनल एमेनोरिया तीसरा, इसमें क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन नहीं होता। एमेनोरिया बेसिकली मतलब यही होता है absence of menstruation, that is amenorrhoea. Lactational मतलब ड्यूरिंग द टाइम विच जब लैक्टेशन पीरियड चल रहा है। तो इस मेथड में क्या है कि इस पर बेस है कि ओवुलेशन और मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं होता, जब क्या चल रहा होता है, इंटेंस लैक्टेशन चल रहा हो पार्चुरेशन के बाद। इसलिए एज लॉन्ग एज द जो मदर ब्रेस्ट फीड करती है चाइल्ड को, तो यहाँ पे कॉन्सेप्शन जो है चांसेस के, प्रेगनेंसी के चांसेस ऑलमोस्ट निल है। हाउएवर ये मेथड रिपोर्ट किया गया इफेक्टिव, कब तक इफेक्टिव है, बस छः महीने तक। ये भी पी वाई क्यू है कि कब तक इफेक्टिव होता है इसका time period following parturition, parturition के छः महीने के बाद तक ये इफेक्टिव है। एज यहाँ पे कोई भी मेडिसिन या कोई भी डिवाइसेस यूज़ नहीं होता तो इसके साइड इफेक्ट ऑलमोस्ट नील है, लेकिन चांसेस ऑफ फेलियर की यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई है। ये भी पी वाई क्यू इस लाइन से भी पूछा गया कि इसके चांसेस ऑफ फेलियर हाई होते हैं लेकिन साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, that is natural method. Now हम पढ़ने वाले हैं बैरियर। बैरियर क्या है, बैरियर मेथड किस बेसिस पे काम करता है कि वो फिजिकली मीट ना होने दो स्पर्म और ओवम का। तो in barrier method ovum and sperm are prevented from physically meeting with the help of barrier. Such method are available for both female and male. और इसमें क्या आते हैं, कॉन्डम बेसिकली। तो कॉन्डम किसका पार्ट है, बैरियर का पार्ट है। Condom are the barrier made up of thin rubber latex sheet that are used to cover the penis in the male और the vagina और the cervix in the female. तो कॉन्डम्स किसके बने होते हैं, एक बैरियर है जो थिन रबर या लेटेक्स शीट के बने होते हैं। क्या करते हैं, पेनिस को कवर करते हैं मेल में, वजाइना और सर्विक्स को कवर करते हैं फीमेल में। Just before the coitus so that the ejaculated semen would not enter into the female, ताकि जो क्या है बिफोर द क्वाइटस इसको इंसर्ट किया जाता है ताकि जो इजैकुलेशन है, जो इजैकुलेटेड सीमेन है वो फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में एंटर ना करे। अब इस क्या होगा, इससे हम कॉन्सेप्शन, कॉन्सेप्शन मीन्स प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करेंगे। अब ये यहाँ से क्वेश्चन है पी वाई क्यू पूछा गया है, ये निरोध किसके लिए ब्रांड है, Nirodh is a popular brand of condom for the male, किसके लिए है, मेल्स के लिए। Use of condom has increase in recent year due to additional benefit of protecting the user from the contracting S T Ds and AIDS. Basically ये क्यों बढ़ा है इसका यूज़, क्योंकि ये हमें जो यूज़र है उनको अलाउ करता है या वो जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है उनको फैलने से, उनको फैलने से भी बचाता है, प्रिवेंट करता है। बोथ जो मेल और फीमेल कॉन्डम्स है वो डिस्पोजेबल होने चाहिए, सेल्फ इंसर्टेड होने चाहिए और तभी वो यूज़र को प्राइवेसी देंगे। तो अब जो diaphragm, cervical caps and vaults हैं ये क्या है, फीमेल कॉन्डम्स हैं। Are also barrier made of rubber, rubber के बने इंसर्ट करते हैं फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में। तो पूछा जाता है क्वेश्चन में कि कौन कौन से कॉन्डम किसके लिए हैं। To cover the cervix during the coitus. They prevent conception by blocking the entry of the sperm through the cervix. ये कैसे करते हैं, स्पर्म की एंट्री को ब्लॉक कर देते हैं, आने नहीं देते सर्विक्स में। दे आर यूजेबल, दोबारा यूज़ किया जा सकता है। अब क्या क्या चीज़ें एक्स्ट्रा यूज़ की जाती हैं इनकी इफेक्टिवनेस बढ़ाने के लिए, तो spermicidal cream, jellies and the foam are use along with these barrier to increase their contraceptive effect efficiency. अब बात करते हैं दूसरा इफेक्टिव पॉपुलर मेथड है, दैट इज इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस, जो यूट्रस के अंदर इंसर्ट किए जाते हैं। These devices are inserted by the doctor और the expert nurses in the uterus through vagina.
कहाँ इंसर्ट करे जाते हैं? यूट्रस में या वजाइना में, किसके थ्रू? डॉक्टर्स या एक्सपर्ट नर्सेज के थ्रू। ये इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस है, प्रेजेंटली अवेलेबल है। नॉन मेडिकेटेड आईयूडीज, किस नॉन मेडिकेटेड आईयूडीज का एग्जाम्पल है लिपेज लूप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ हर साल हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि नॉन मेडिकेटेड के अंदर कौन आता है, दैट इज़ लिपेज लूप। फिर कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज के अंदर आते हैं copper T, C U seven and Multiload three seventy seven. Hormone releasing के अंदर आते हैं progesterone and L N G twenty. अब आईयूडीज़ क्या करते हैं, फैगोसाइटिस स्पर्म का बढ़ा देते हैं यूट्रस के अंदर और जो कॉपर आयंस होते हैं वो रिलीज हो जाते हैं और स्पर्म की मोटिलिटी को सप्रेस करते हैं। तो ये प्रोजेस्ट्रॉन और एल एन जी ट्वेंटी आते हैं हार्मोन के अंदर, नॉन मेडिकेटेड में आता है लिपेज लूप, कॉपर रिलीजिंग में आता है C U T, C U seven and the Multiload three seventy five. अब जो आईयूडीज़ है वो इंक्रीज करते हैं फैगोसाइटिस स्पर्म का within the uterus and the copper ion release suppress the sperm motility and fertilizing capacity of the sperm. जो कॉपर आयंस होते हैं वो क्या करते हैं, सप्रेस कर देते हैं स्पर्म की मोटिलिटी को और fertilizing capacity of the hormone को। तो ये सबका काम है अलग अलग कि हार्मोन रिलीजिंग ने क्या करते हैं, वो फैगोसाइटिस इंक्रीज करते हैं स्पर्म का यूट्रस के अंदर, और जो कॉपर आइंस होते हैं वो स्पर्म की मोटिलिटी को सप्रेस करते हैं और उसकी फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी को। अब जो हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है, इन एडिशन वो और साथ साथ क्या करता है, यूट्रस को अनसुटेबल बनाता है इम्प्लांटेशन के लिए और सर्विक्स को hostile to the sperm. Hostile का बेसिकली मतलब होता है जो किसी के बिल्कुल अपोजिट में काम करे, तो वो स्पर्म को उसका काम करने नहीं देगा, वो उसके अपोजिट में है, उसके अगेंस्ट में है, तो सर्विक्स को हॉस्टाइल बना देगा, मतलब सर्विक्स को ऐसा बना देगा कि वहाँ पे स्पर्म अपना काम ना कर पाए। तो made cervix hostile to the sperm. IUDs कैसे होते हैं, आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव होते हैं फीमेल के लिए who want to delay pregnancy और the space in children. It is one of the most widely accepted method of the contraception in India. ये सबसे ज़्यादा अपनाने जाने वाला एक्सेप्ट एक्सेप्टेड मेथड है इंडिया का। तो ये भी पी वाई क्यू कि मोस्ट एक्सेप्टेड मेथड कौन सा है in India, that is intrauterine devices. Now oral administration of the small doses of either progesterone और progesterone estrogen combination is another contraceptive method used by the female. They are used in the form of tablets, hence are popularly known as pills. तो बेसिकली ओरल जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है वो पिल्स के नाम से जाना जाता है। जो पिल्स हैं वो क्या होती हैं, प्रोजेस्ट्रॉन या प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन होती है। पिल्स को क्या लिया जाता है, लगातार इक्कीस दिन तक लिया जाता है। तो इनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता है, pills have to be taken daily for the period of twenty one days starting preferably within the first five days of the menstrual cycle. जब मेंस्ट्रुअल साइकिल, जब ब्लीडिंग स्टार्ट होती है वन टू फाइव डेज, तो उन पाँच दिनों के बीच में कभी भी इसको स्टार्ट किया जाता है। जब इसको एक, फिर उसके इक्कीस दिन तक कंटिन्यू किया जाता है। इक्कीस दिन के बाद जब साइकिल रिपीट हो रही है हमारी, फिर जब उसमें गैप आएगा सात दिन का, फिर जब हमारी नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होगी ड्यूरिंग विच मेंस्ट्रुएशन अकर, जब मेंस्ट्रुएशन हो रहा होगा उस टाइम पे हमें वो सात दिन का गैप देना है और उसको रिपीट किया जाएगा सेम पैटर्न में till the female desire prevent conception. तब तक इस चीज़ को ऐसे ही रिपीट करते हैं, ऐसे ही खाया जाता है जब तक प्रिवेंट, जब तक फीमेल चाहती है कि वहाँ पे प्रेगनेंसी ना हो, कॉन्सेप्शन ना हो। तो दे इनिबिट, अब ये कैसे काम करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है।
हम सबका फंक्शन पढ़ रहे हैं। बैरियर क्या काम करते हैं, फिजिकली मीट होने नहीं दे रहे थे। जो हमने इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस पढ़े, स्पर्म की मोटिलिटी, फेगोसाइटोसिस और अनसुटेबल सर्विक्स को, ये सब काम करते हैं। अब हम पढ़ रहे हैं पिल्स के बारे में। तो पिल्स किस तरीके से काम करती हैं, ये इनिबिट करती हैं ओव्यूलेशन को, इम्प्लांटेशन को और साथ साथ क्या क्वालिटी, सर्वाइकल म्यूकस की क्वालिटी को ऑल्टर करती हैं, स्पर्म की मोटिलिटी को भी रिटार्ड कर देती हैं। पिल्स वेरी इफेक्टिव है, लेसर साइड इफेक्ट के साथ और well accepted by the female. अगर पूछा जाए well accepted by the female कौन सा मेथड है, दैट इज ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव। और पूरे इंडिया की बात की जाएगी that is intrauterine devices, I U Ds. अब जो सहेली एक नया ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव है जो हमने पढ़ा था अभी कहाँ डेवलप हुआ है, C D R I Lucknow, central drug research institute Lucknow. Female ये कैसा है, कॉन्ट्रासेप्टिव है फीमेल के लिए। ये कैसी है, नॉन स्टेरॉइडल प्रिपरेशन जो मैंने अभी पहले भी बताया था। ये वंस अ वीक पिल है, जैसे ही अभी हमने पढ़ा था, ये इक्कीस दिन तक खाई जाती है। ये कैसी है, हफ्ते में एक बार खाई जाती है और इसके बहुत कम साइड इफेक्ट्स हैं और हाईली कॉन्ट्रासेप्टिव वैल्यू है। और भाई इसकी क्या है, बहुत ज़्यादा हाई कॉन्ट्रासेप्टिव वैल्यू है, मतलब अपने काम में बहुत ज़्यादा सही है ये। अगर हम बात करें प्रोजेस्ट्रॉन अलोन, अकेला ले लो प्रोजेस्ट्रॉन या कॉम्बिनेशन में ले लो एस्ट्रोजन के साथ, इनको हम इम्प्लांट्स अपनी बॉडी के अंदर इंजेक्शंस के थ्रू भी ले सकते हैं और इम्प्लांट भी कर सकते हैं। तो फीमेल इनको भी यूज़ करती हैं अंडर द स्किन. अब इनका मोड ऑफ एक्शन बिल्कुल सेम है पिल्स की तरह, ये भी ओव्यूलेशन इनहिबिट करेगी, इम्प्लांटेशन को भी और म्यूकस की क्वालिटी को भी ऑल्टर करेगी, लेकिन इसका इफेक्टिव पीरियड क्या है, ज़्यादा है एज कंपेयर टू पिल। अगर हम एडमिनिस्ट्रेट करें प्रोजेस्ट्रॉन और प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन के कॉम्बिनेशन को या फिर इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस को within seventy two hour of the coitus, coitus होने के सेवेंटी टू आवर्स के मतलब क्वाइटस हो गया उसके विद इन सेवेंटी टू आवर्स, तो हम इन अगर इन सबको एडमिनिस्ट्रेट कर दें तो क्या है, एक वेरी इफेक्टिव इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव का काम करता है। मतलब सेवेंटी टू आवर्स के अंदर अंदर क्वाइटस हो चुका है, उसके सेवेंटी टू आवर्स के अंदर अंदर इन सबको एडमिनिस्टर कर देते हैं, एक इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव का काम करता है। क्योंकि इसको यूज़ किया जाता है अवॉइड करने के लिए पॉसिबल प्रेगनेंसी, मतलब अगर प्रेगनेंसी हो सकती है हमें पता है ड्यू टू रेप और कैजुअल अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स के केसेस में। अब बात करते हैं हम सर्जिकल मेथड। सर्जिकल मेथड को स्टेरिलाइजेशन भी कहा जाता है। ये जनरली एडवाइस किए जाते हैं मेल और फीमेल को जो परमानेंटली चाहते हैं कि आगे प्रेगनेंसी नहीं चाहती है, जो कंसीव करना नहीं चाहते। तो सर्जिकल इनोवेशन ब्लॉक करते हैं गैमीट ट्रांसपोर्ट को। ये कैसे काम करता है, गैमीट ट्रांसपोर्ट को ही ब्लॉक करता है। जैसे हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि वहाँ पे ओव्यूलेशन होता है, ओवम होता है, फिम्ब्रे आती हैं, फिम्ब्रे लेके आती हैं उनको, फिर वहाँ से ओवम को ट्रांसपोर्ट किया जाता है एम्पुलर रीजन में, फिर वहीं पे क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। तो ये क्या हुआ, ट्रांसपोर्ट हुआ गैमेट का। तो यहाँ पे गैमेट के ट्रांसपोर्टेशन को ही रोका जाता है, तभी क्या होता है, कंसेप्शन को रोका जाता है, बेसिकली प्रेगनेंसी को अवॉइड किया जाता है। स्टेरिलाइजेशन वो प्रोसेस है जिसमें मेल में कहा जाता है स्टेरिलाइजेशन को वैसेक्टोमी, फीमेल में उसे कहते हैं ट्यूबेक्टोमी। वैसेक्टोमी में क्या होता है, जो वास डिफरेंस होता है उसका छोटे पार्ट को टाई किया जाता है या कट किया जाता है थ्रू स्मॉल इंसिजन स्क्रोटम पे। वहीं पर ट्यूबेक्टोमी क्या होता है, जो फेलोपियन ट्यूब है उसका स्मॉल पार्ट कट कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं और उसको टाई कर देते हैं स्मॉल इंसिजन के साथ एब्डोमेन पे या फिर थ्रू वजाइना। ये टेक्निक कैसी है, हाईली इफेक्टिव है, लेकिन इनकी रिवर्सिबिलिटी पुअर है, मतलब इनके इफेक्ट को वापस से हटाया नहीं जा सकता। एक बार हो गई तो हो गई, उसके बाद वो चीज़ रिवर्सिबल नहीं है। तो यहाँ ऊपर डायग्राम में दिया गया है, ये वेसेक्टॉमी दिया है, देखो वास डेफरेंस को टाइट किया गया, कट किया गया, यहाँ पे ट्यूबेक्टॉमी है, इसको कट किया गया और टाई किया गया। अब हम बात करते हैं आगे कि ये ज़रूरी है कि अगर हम कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड सेलेक्ट कर रहे हैं वो किसी गाइडेंस या उनकी कंसल्टेशन के अंदर होना चाहिए जो इस चीज़ में एक्सपर्ट हैं, with the qualified medical professionals. One must also remember कि कॉन्ट्रासेप्टिव कोई रेगुलर रिक्वायरमेंट नहीं है मेंटेन करने के लिए Reproductive हेल्थ, क्योंकि इनफैक्ट हम ये एक ऐसा तरीका है जो हम नेचुरल रिप्रोडक्टिव के अगेंस्ट यूज़ कर रहे हैं, दैट इज कॉन्सेप्शन ऑफ प्रेगनेंसी के अगेंस्ट जा रहे हैं। तो one is force to use this method either to prevent pregnancy और to delay space pregnancy due to personal reason. एक ही इंसान ये चीज़ें अडॉप्ट करता है, ये करता है क्यों करता है, अपने पर्सनल रीजन के लिए कि उसको प्रेगनेंसी अवॉइड करनी है, डिले चाहिए, स्पेस चाहिए। नो डाउट ये वाइड स्प्रेड मेथड है जिसमें एक सिग्निफिकेंट रोल है कि उसने पॉपुलेशन ग्रोथ को कम किया है, लेकिन इसका पॉसिबल इल इफेक्ट भी है, जैसे कि नोजिया, उल्टी जैसा फील होना, एब्डोमेन में पेन होना, ब्लीडिंग हो जाना, इरेगुलर मेंस्ट्रुएशन ब्लीडिंग या फिर ब्रेस्ट कैंसर भी। दो ये बहुत सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन हम इनको इग्नोर भी नहीं कर सकते। अब आप बात करते हैं medical termination of pregnancy, MTP। इनको बेसिकली इंड्यूस अबॉर्शन भी कहा जाता है कि मतलब अपनी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना चाहते हो उसका जेस्टेशन पीरियड होने से पहले ही, उसे कहते हैं अबॉर्शन, इंड्यूस अबॉर्शन और medical termination of the pregnancy. तो दैट इज़ इंटेंशनल और वॉलंटरी टर्मिनेशन। इंटेंशन है आपका और वॉलंटरी, अपनी इच्छा के साथ, अपनी इच्छा से आप अपनी प्रेगनेंसी टर्मिनेट करना चाहते हो बिफोर द फुल टर्म, उसे कहा जाता है medical termination of pregnancy, MTP और इंड्यूस अबॉर्शन। अगर हम बात करें नियरली 45 टू 50 मिलियन एमटीपी परफॉर्म की जाती है एक साल में, मतलब जितनी प्रेगनेंसी या जितना कंसीव होता है उससे ज़्यादा उसका 1/5 जो होता है अबॉर्शंस हो जाते हैं, induce abortion account 1/5 of the total number of the conceive pregnancy in a year. अगर हम वेदर टू एक्सेप्ट और लीगलाइज एमटीपी और not being debated upon many country due to emotional, ethical, religious and the social issue involve in it. अब बहुत सारी कंट्रीज़ में इस पर डिबेट चलती है कि ये करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, इसके बहुत सारे इशूज़ लाते हैं, कोई सोशल इशू लाता है, कोई एथिकल लाता है, कोई रिलीजियस लाता है, तो ये सारे इशूज़ ला के ले आते हैं। जो गवर्नमेंट है इंडिया, उसने उसको लीगलाइज करा था एमटीपी में इन 1971। तो ये भी पी वाई क्यू है, पूछा गया जाएगा कि कब लीगलाइज हुई थी, 1971 में, और जो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम था वो कब आया था, 1951 में। तो ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एमनियोसेंटेसिस क्या हुआ, लीगली बैन हो गया। कितनी इंडिया की कितनी पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस 1.2 बिलियन। वर्ल्ड की बात करें तो 7.2 बिलियन। तो ये सब इंपॉर्टेंट है। आर सी एच के फुल फॉर्म, ये सारे पी वाई क्यूज़ हैं और बेसिकली जो, अ, हमारे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है वहाँ से तो बहुत पी वाई क्यूज़ आते हैं। विद द सम स्ट्रिक्ट, और इसमें जो गवर्नमेंट ने लीगलाइज करी एमटीपी और कुछ इस पर क्या लगाया, स्ट्रिक्ट कंडीशन लगाया ताकि उसका मिसयूज़ ना किया जा सके। Such restriction are all important to check the indiscriminate and illegal female feticide which are reported to be high in India. ये क्यों करेगा कि जो भी इनडिस्क्रिमिनेशन है, जो भी अत्याचार है, उन सबको रोकने के लिए, और जो इलीगली फीमेल फीटिसाइड किया जाता है, मतलब अगर हमें पता चल जाए कि जो फीटस है हमारा फीमेल चाइल्ड है, तो उसको पहले ही दुनिया में आने से पहले उसको मार देना, ख़त्म कर देना, दैट इज़ फीमेल फीटिसाइड। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने इस पर कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स रेगुलेशंस भी लगाए हैं। लीगलाइज तो करा लेकिन इस पर रूल एंड रेगुलेशन भी लगे। वाई एमटीपी? एमटीपी क्या है? Obviously the answer is to get rid of the unwanted pregnancy. क्यों की जाएगी? क्योंकि अनवांटेड हम नहीं चाहते वो प्रेगनेंसी और हम उससे आज़ादी पाना चाहते हैं, छुटकारा पाना चाहते हैं। That is we perform MTP, medical termination of the pregnancy.
Either due to casual unprotected intercourse या failure of the contraceptive use during the coitus और rapes. MTP are also essential in certain cases जहाँ पे कंटिन्यूशन ऑफ प्रेगनेंसी की वजह से हार्मफुल या इवन फेटल ईदर हो सकता है मदर के लिए या बच्चे के लिए या फिर दोनों के लिए, वहाँ पे भी प्रेगनेंसी परफॉर्म, वहाँ पे भी एम टी पीज परफॉर्म की जाती हैं। MTP are considered relatively safe during the first trimester. अब यहाँ से भी पी वाई क्यू पूछ जाते हैं कि एम टी पी अगर कराना है इंड्यूस अबॉर्शन तो वो कब तक सेफ है, तो एम टी पी को हेल्दी रिलेटिवली सेफ समझा जाता है जब फर्स्ट ट्राइमेस्टर, मतलब that is up to 3 months, means twelfth week of pregnancy. Second trimester में अबॉर्शन थोड़ा रिस्कर, रिस्की हो जाता है। One disrupting trend observed in the majority of the MTP are performed illegally by unqualified quacks, which are not only unsafe but could fatal too. कि ये देखा गया ट्रेंड देखा गया मेजॉरिटी एम टी पीज कौन परफॉर्म करता है, जो अनक्वालिफाइड, जो इलीगली होती हैं, और ये क्या है, ये बहुत नुकसानदायक है, फेटल है, हानिकारक है। अनसेफ तो है ही और हानिकारक तो है ही। अनदर कि मतलब उसमें इंसान मर भी सकता है। दूसरा डेंजरस ट्रेंड ये देखा कि मिस यूज़ होता है हमने एमनियोसेंटेसिस का सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए अनबॉर्न चाइल्ड का। फ्रिक्वेंटली अगर फीटस को फाउंड पाया गया कि फीमेल है तो उसे फर्दर वहाँ पे एम टी पी परफॉर्म की जाती है, टोटली अगेंस्ट है और जो लीगल बिल्कुल नहीं है। ऐसी practice, such practices should be avoided because these are dangerous both for young mother and the foetus. ऐसी प्रैक्टिसेस को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ये दोनों के लिए हानिकारक है, बच्चे के लिए भी और साथ साथ उस मदर के लिए भी, यंग मदर के लिए। Effective counseling on the need to be avoid unprotected coitus and the risk factor involved in illegal abortion as well as providing more healthcare facility could reverse the mentioned unhealthy trend. अगर हम इफेक्टिव काउंसलिंग की जाए इन सब चीज़ों को बचाने के लिए, अनप्रोटेक्टेड क्वाइटस क्या होता है उसके बारे में उनकी काउंसलिंग की जाए, उन्हें बताया जाए, इन रिस्क फैक्टर्स के बारे में बताया जाए कि रिस्क फैक्टर्स, रिस्क फैक्टर्स क्या क्या हैं इलीगल अबॉर्शंस में, और उनको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएँ तो हम इस ट्रेंड को रिवर्स कर सकते हैं। अब सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस क्या है या S T I, sexually transmitted infections. Infection और disease which are transmitted through the sexual intercourse are collectively called sexually transmitted infections और वेनरल डिजीज़। तो वेनरल डिजीज़ का दूसरा नाम या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन का दूसरा नाम है वेनरल डिजीज़ और या फिर रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शंस। तो ये तीनों ही हमें नाम पता होना चाहिए। वो इन्फेक्शन, वो डिजीज़ जो सेक्सुअली ट्रांसमिट होती हैं उनको कहा जाता है sexually transmitted infection, venereal diseases और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शंस। अब क्या क्या है इसके अंदर, उसके एग्जाम्पल्स है gonorrhoea, gonorrhoea, syphilis, genital herpes, chlamydiasis, genital warts, trichomoniasis, hepatitis B, and of course the most discussed infection the recent year, that is HIV leading to the AIDS, are some of the common STIs. तो ये हमें पता होना चाहिए क्या क्या आते हैं STIs के अंदर, gonorrhoea, syphilis, genital herpes, chlamydiasis, genital warts, trichomoniasis, hepatitis B और एड्स। अब देखो गोनोरिया, सिफिलिस, जेनाइटल हर्पीज सबको याद आता है, हमें याद करना है क्लेमाइडियासिस, ये भी एसटीडी है, ट्राइकोमोनियासिस ये भी एसटीडी है, हेपेटाइटिस बी, जेनाइटल वॉर्ट्स और एड्स सबको पता है, ये सब क्या है, एसटीडीज है। तो अमंग these H I V infection क्या है, मोस्ट डेंजरस है, जो हम पढ़ेंगे क्लास चैप्टर 7 में, हमारे इम्यूनिटी वाले चैप्टर में। सम ऑफ दीज इन्फेक्शन जैसे कि हेपेटाइटिस बी, अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये लाइन। कुछ जैसे इन्फेक्शन जैसे कि हेपेटाइटिस बी और H I V can also be transmitted by sharing of the injection needle. कैसे भी ट्रांसमिट हो सकते हैं, सेक्सुअली होते होते हैं, साथ में अगर आप इंजेक्शन निडल्स लगाओ, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ करो, इन सबसे भी इन्फेक्टेड पर्सन के, तो इनसे भी ट्रांसफ़र होते हैं। ट्रांसफ्यूजन ऑफ ब्लड, मान लो किसी को एच आई वी और उसका ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो जाए, मीन्स उसका ब्लड किसी और को ट्रांसफ़र किया जाए तो उसमें भी वो इन्फेक्शन आ जाएगा। From infected mother to the foetus to, और इन्फेक्टेड मदर से उसके बच्चे में भी जाता है। Except for hepatitis B, genital herpes and H I V infection, other disease are completely curable if detected early and treated properly. तो अब ये भी इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सी डिजीज़ प्रॉपरली क्योर हो जाती हैं, ट्रीट हो जाती हैं, तो हेपेटाइटिस बी, जेनाइटल हर्पीज और एच आई वी को छोड़ के बाकी सारी डिजीज़ प्रॉपरली क्योरेबल हैं। Early symptoms of the most of disease क्या है, माइनर, और इसके अंदर itching, fluid discharge, slight pain, swelling etcetera ये सब होता है जेनाइटल रीजन में। अगर इन्फेक्टेड फीमेल में ऑफन भी एसिम्टोमेटिक है और वो अनडिटेक्टेड रहती है फॉर लंबे समय तक। अगर एब्सेंस और लेस सिग्निफिकेंट सिम्टम है अर्ली स्टेज में इन्फेक्शन के, और सोशल स्टिग्मा अटैच हो जाता है लेकिन एस टी आई से, कि अगर इन्फेक्टेड पर्सन है, अगर वो कहीं पे जाए, मतलब सोशल स्टिग्मा मतलब वो किसी को पता चल जाए कि इसको क्या है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, तो लोग उसको दूर भगाते हैं, दूर रहते हैं कि नहीं हमें भी हो जाएगी, ये सब हो जाएगी। क्यों है? क्योंकि लैक ऑफ अवेयरनेस है कि वो कैसे फैलती है। अगर उसका टाइमली डिटेक्ट किया जाए, प्रॉपर ट्रीटमेंट मिल जाए तो वो क्योर हो सकते हैं। This could lead to the complication later which include pelvic inflammatory disease. अगर ये एसिम्टोमेटिक है और ये सब नहीं है और अर्ली डिटेक्ट ना हो पाए तो इसकी वजह से और कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं। पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ डेवलप हो जाती है, एबॉर्शंस हो जाती है, स्टिल बर्थ होती हैं, ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy means basically implantation जो होना था उस जगह पे ना कि कहीं और हो जाए, स्टिल बर्थ बच्चा मरा हुआ पैदा हो जाए, इनफर्टिलिटी और even cancers of the reproductive tract, ये सब इन्हीं की वजह से होता है। S T I are the major threat to a healthy society. S T I क्या है, एक बहुत बड़ा थ्रेट है हेल्दी सोसाइटी के लिए। देयरफॉर प्रिवेंशन और early detection cure of these disease are give prime consideration under the reproductive health care programs. तो इनका प्रिवेंशन और अर्ली डिटेक्शन और क्योर इन डिजीज़ का एक इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन है, एक महत्वपूर्ण एम है किस प्रोग्राम के अंदर, Reproductive हेल्थ केयर प्रोग्राम के अंदर। तो ये क्या है, एक प्राइम एम है इनका। Though all the persons are vulnerable to these infection, सारी पर्सन क्या है, वनरेबल है इस इन्फेक्शन के लिए। Their incidence are reported to be very high among the person in age group 15 to 24 year. In age group में ये इंसिडेंस ज़्यादा देखे जाते हैं। The age group which you also belong. There is no reason to panic because इसके लिए कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं क्योंकि प्रिवेंशन पॉसिबल है। One could be free of these infection. कैसे फ्री हो सकता है? Avoid sex with the unknown partners. ये सब चीज़ें कैसे अवॉइड की जा सकती हैं? Avoid sex with unknown partner, unknown partner के साथ सेक्स अवॉइड करके और मल्टीपल पार्टनर्स के साथ। Always try to use condom during coitus. In case of a doubt, one should go to qualified doctor for early detection, get completed treatment if diagnosed with the infection. तो इन सब चीज़ों से हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। नाउ हम चलते हैं इनफर्टिलिटी की तरफ। इनफर्टिलिटी क्या है? Our discussion on reproductive health is complete without mention of the infertility. Reproductive health पे हम डिस्कस कर रहे हैं और इनफर्टिलिटी की बात ना करें तो Reproductive हेल्थ क्या है, इनकम्प्लीट है। A large number of couple all over the world including India क्या है, इनफर्टाइल है, that is they are unable to produce the children in spite of unprotected sex Sexual cohabitation मतलब वो अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल प्रैक्टिस परफॉर्म करते हैं, उसके बाद भी वो अनेबल है, एबल नहीं है अपने चिल्ड्रन को प्रोड्यूस करने के लिए, that is infertile. So the reason for this could be many physical, congenital disease, drug, immunological और इवन फिजियोलॉजिकल। तो रीज़न इसके लिए कुछ भी हो सकता है, physical, congenital disease, drug, immunological और फिजियोलॉजिकल भी और साइकोलॉजिकल भी, सॉरी। इन इंडिया अगर हम बात करें फीमेल को ब्लेम किया जाता है for couple being childless, but more often than that कि जो प्रॉब्लम लाई करती है मेल पार्टनर में ज़्यादातर। स्पेशलाइज हेल्थ केयर यूनिट जो है, infertility clinics etcetera could help in diagnosis and corrective treatment of some of these disorder and enable these couple to have the children. इसको भी क्योर किया जा सकता है, डायग्नोस में हेल्प करने में, उसके ट्रीटमेंट में भी हेल्प करते हैं कुछ जो क्लिनिक्स हैं, that is health care unit, उनके लिए बने हैं infertility clinics. However where the such correction possible नहीं है, वहाँ पे कपल दूसरी चीज़ें भी अडॉप्ट करते हैं। Could be assisted to have children through certain special techniques commonly known as assisted reproductive technologies ART. तो बेसिकली आर्ट की फुल फॉर्म क्या है? असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी। इसमें कौन परफॉर्म करते हैं? ऐसे वो लोग परफॉर्म कराते हैं जहाँ पे करेक्शन पॉसिबल नहीं है, तो through some techniques they are able to produce their child. These technique और these ART is known as assisted reproductive technologies. तो यहाँ भी पी वाई क्यू पूछा जाता है व्हाट इज आर्ट। अब है in vitro fertilization. In vitro means lab condition, natural condition में नहीं है। That is I V F, fertilization outside the body in almost similar condition as that in the body. तो फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर होता है लेकिन सिमिलर कंडीशन में जैसे बॉडी के अंदर होगा। फॉलोड बाय एम्ब्रियो ट्रांसफर। फिर क्या होता है, एम्ब्रियो को ट्रांसफर किया जाता है इस मेथड में। इस दिस मेथड में पॉपुलरली नोन एक टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम ओवा लिया जाता है। क्या है इस मेथड में? इसे पॉपुलरली, इस पूरे मेथड को पॉपुलरली किस नाम से जाना जाता है? टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम के नाम से। इसमें क्या होता है, ओवर लिया, ओवम लिया जाता है वाइफ से या फिर डोनर फीमेल से, और स्पर्म लिया जाता है हस्बैंड से या फिर डोनर मेल से। उसको कलेक्ट किया जाता है और फिर इंड्यूस किया जाता है ताकि वहाँ पे क्या बन सके, जाइगोट बन सके under stimulated condition the laboratory. कहाँ पे बनेगा? पूरा लेबोरेटरी में होगा। फीमेल से ओवा लिया जाएगा, मेल से स्पर्म लिया जाएगा, उनको फ्यूजन कराया जाएगा, जाइगोट बनाया जाएगा, लेकिन सब कहाँ होगा? Outside the body laboratory condition में। फिर जो जाइगोट है या फिर अर्ली एम्ब्रियो होता है विद अप टू एट ब्लास्टोमेयर्स तक, हमने लास्ट चैप्टर में भी पढ़ा है कि फिर वहाँ पे जाइगोट होता है तो वहाँ क्लीवेज होती है, ए two two four eight sixteen in cell stage condition बनती है। तो जो एट टू सिक्सटीन सेल एज थी दैट इज़ हमारी मोरुला। फिर वो मोरुला कन्वर्ट होता है ब्लास्टोमेयर, फिर ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट के अंदर जो मोरुलर सेल्स थे ब्लास्टोमेयर, वो दो लेयर बनाते थे, ट्रोफोब्लास्ट और इनर मास सेल, ये सारी चीज़ें। तो अप टू एट ब्लास्टोमेयर तक उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं फेलोपियन ट्यूब में, तो उसे कहा जाता है जाइगोट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफ़र। और जब एम्ब्रियो आठ से ज़्यादा ब्लास्टोमेयर को जाता है तो उसे यूट्रस में ट्रांसफ़र किया जाता है, क्योंकि फिर क्या होता है इम्प्लांटेशन, क्योंकि ब्लास्टोसिस्ट का इम्प्लांटेशन होता था I U T intra uterine transfer में। और एट सेल कंडीशन में वो वहीं रहता है क्योंकि तब तक वो मूव करता है। जब सिक्सटीन वाली सेल एट से ज़्यादा में पहुंच जाता है फिर वो हमारा ब्लास्टोसिस्ट बन जाता है, फिर उसको इम्प्लांट किया जाता है। तो ये हमें याद रखना है, जब आठ ब्लास्टोमेयर तक है तो उसको फेलोपियन में ट्रांसफ़र करेंगे, that is zygote intra fallopian transfer. जब उसको हम यू यूट्रस में हमारे ट्रांसफ़र करेंगे एट से ज़्यादा, that is intra uterine transfer to complete its further development. अब embryo formed by in vivo fertilization, अब जो एम्ब्रियो इन वीवो फर्टिलाइजेशन बनता है मतलब फ्यूजन होगा गैमीट का फीमेल के अंदर ही। Also could be use for such transfer to assist those female who can not conceive. ये वहाँ किया जा सकता है जो कंसीव नहीं कर पाती। Transfer of an ovum collected from a donor into fallopian tube. अगर हम अब क्या करें, ओवम को ट्रांसफ़र कर रहे हैं उन कहाँ से लेके, डोनर से लेके फैलोपियन ट्यूब में, तो बोलेंगे गैमीट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर, क्योंकि यहाँ क्या ट्रांसफर हो रहा है, गैमीट, और किस फीमेल में जो प्रोड्यूस नहीं कर पा रही थी। But one can provide suitable environment for fertilization and further development is another attempt, another method attempted. तो क्या किया गया इसमें, जब गैमीट को ट्रांसफर, जो फीमेल है जो इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर सकती है कि क्या हो सके वहाँ पे फर्टिलाइजेशन के लिए, लेकिन वहाँ पे उसके में गैमीट ही नहीं बन रहा, तो वहाँ क्या गैमीट ट्रांसफ़र किया गया, तो उसे कहा गया गैमीट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र। अब है intracytoplasmic sperm injection means I C S I. Intracytoplasmic sperm injection, तो नाम से समझ आ रहा है कि साइटोप्लाज्मिक स्पर्म को इंजेक्ट किया जाएगा। एक दूसरा अनदर स्पेशलाइज्ड प्रोसीजर है जो क्या बनाने के लिए, एम्ब्रियो बनाने के लिए लेबोरेटरी में, कहाँ बनाने के लिए, लेबोरेटरी में, in which sperm is directly injected into the ovum, जिसमें स्पर्म को डायरेक्टली इंजेक्ट किया जाता है ओवम में। Infertility cases either due to inability of the male partner to inseminate the female or due to very low sperm count in the ejaculates could be corrected by artificial insemination. अगर इनफर्टिलिटी किसके वजह से है कि वो मेल पार्टनर इंसेमिनेट नहीं कर पा रहा है फीमेल के जेनाइटल ट्रैक में, या फिर उसका स्पर्म काउंट बहुत कम है इजैकुलेशन में, तो उसको हम सही कर सकते हैं आर्टिफिशियली इंसेमिनेशन कराकर, that is A I technique. In this technique क्या होता है, जो सीमेन को कलेक्ट किया जाता है या तो हस्बैंड से या फिर हेल्दी डोनर से, फिर उसको आर्टिफिशियली इंट्रोड्यूस करते हैं वजाइना में या फिर उसके यूट्रस में, that is intra uterine insemination of the female. जब यूट्रस उसे कहा जाता है इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन, जब उसके यूट्रस में इंसेमिनेशन कराया जा रहा है और आर्टिफिशियली। और इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन भी वही था। Now though option are many, all these technique require extremely high precision handling by specialist professional and expensive instrumentation. बहुत सारे ऑप्शन हैं इन सारी टेक्निक्स के, और इन सब के लिए क्या चाहिए, बहुत ज़्यादा प्रिसीजन चाहिए, प्रिसाइज होना चाहिए, और किसे कौन करेगा, स्पेशलिस्ट प्रोफेशनल ही कर सकते हैं, और ये सब बहुत एक्सपेंसिव है। इसलिए therefore these facilities are presently available only in very few countries, in few centres in the country. इसलिए ये फैसिलिटी प्रेजेंटली बहुत ही कम सेंटर्स, बहुत ही कुछ गिने चुने सेंटर्स है जहाँ पे अवेलेबल है कंट्री में। Obviously their benefit is affordable to only a limited number of person, और इसका बेनिफिट भी कुछ ही लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल्स के लिए अफोर्डेबल है। Emotional, religious and the social factor भी आ जाते हैं फिर एडॉप्टेशन ऑफ दीज मेथड को जब अडॉप्ट किया जाता है। सिंस जो अल्टीमेट एम है इस प्रोसीजर के कि आपके क्या is to have a children, आपके पास बच्चा हो। In India we have so many orphan and the destitute children. India में ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो ऑर्फन हैं, डिस्ट्यूट हैं, जिन्हें छोड़ दिया गया है।
जो अनाथ है, जिन्हें छोड़ दिया गया है, who would probably not survive till maturity, जो मैच्योरिटी तक सर्वाइव ही नहीं कर पाते, तो अनलेस टेकन केयर ऑफ हम उनकी केयर भी कर सकते हैं। हमारा लॉ परमिट करता है लीगल एडप्टेशन को। Our law permit the legal adoption and it and it is as yet one of the best method for the couple looking parenthood. और ये अभी तक का सबसे बेस्ट मेथड है जो लोग पेरेंटहुड के लिए तलाश करते हैं या जो पेरेंट्स बनना चाहते हैं। तो ये हमारा पूरा चैप्टर ख़त्म हो गया है Reproductive Health. ये पूरा ज़्यादातर इसमें याद करने वाला है, कुछ पार्ट समझने वाला है, कुछ डाटा है जो उन्हें याद रखना है, तो इसको एक बार और रीड कर लेना। अगर इनकेस कोई डाउट आता है तो बता देना, मेंशन कर देना, I try to solve it. तब तक के लिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसके पी वाई क्यू ज़रूर लगाना, पी वाई क्यू बहुत ज़रूरी है, तो इससे आइडिया मिलेगा कि क्या पार्ट में कौन सा पार्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है, किसका डाटा में और अच्छे से याद रखना है। बाय।